गर्मी के मौसम में बच्चों को किस तरह से मसाज करनी चाहिए? गर्मी हो या सर्दी, अगर बच्चा बहुत छोटा है तो कम से कम बच्चे की मालिश रेगुलरली दो साल तक ज़रूर करनी चाहिए। इससे बच्चों की हड्डियाँ मजबूत होती है और बच्चा रिलैक्स होकर सोता भी है। बट कई पेरेंट्स इस कंफ्यूजन में रहते हैं कि गर्मी के मौसम में बच्चे की मालिश किस तेल से करनी चाहिए। वैसे तो हम सबको पता है कि सर्दी के मौसम में बच्चे की मालिश सरसों के तेल से करनी चाहिए, लेकिन गर्मी में बच्चे की मालिश किस तेल से करनी चाहिए, ये थोड़ा बहुत ही कंफ्यूजन वाला सवाल रहता है। तो सर्दी में हमें वैसे तेल से मसाज करनी चाहिए जिसकी तासीर गर्म हो, और गर्मी में वैसे तेल से मालिश करनी चाहिए बच्चों की जिसकी तासीर ठंडी हो। यह कहना बहुत मुश्किल है कि कौन सा तेल किस बच्चे को सूट कर रहा है। जो भी तेल आप बच्चे को पहली बार यूज कर रहे हो उसका पैच टेस्ट आप ज़रूर कर लीजिए। यानी बच्चे के किसी भी एरिया पे, जैसे हाथों पर हो गया या फिर पैरों पर हो गया, उस ऑयल को लगाकर चेक करें। अगर बच्चे को उससे कोई रैशेस या एलर्जी नहीं हो रही है तो आप उस तेल से बच्चे की मालिश कंटिन्यू कर सकते हैं। गर्मी के मौसम में बच्चों को मसाज करने के लिए सबसे बेस्ट ऑयल है वह है नारियल का तेल, यानी कोकोनट ऑयल। नारियल का तेल का जो तासीर है वो ठंडा होता है और वो आसानी से बेबी के शरीर में ऑब्जर्व भी हो जाता है। नारियल का तेल ज़्यादा चिपचिपा भी नहीं होता है। बच्चे की स्किन अगर ड्राई हो गई है तो ये एक मॉइस्चराइजिंग का भी काम करता है। इसके अलावा डायपर रैश को भी नेचुरल तरीके से ठीक करता है। बहुत बच्चे के क्रैंडल क्रैब की शिकायत रहती है तो उस केस में भी आप नारियल का तेल बहुत ही अच्छा ऑप्शन होता है। आप नारियल के तेल लेकर बच्चे के सर में अगर मालिश करेंगे तो उससे क्रैंडल क्रैब की जो शिकायत है वो दूर हो जाएगी। और शिशु का सही तरह से मालिश करने से उसका वेट गेन भी अच्छे से होता है। इसके अलावा जिस बच्चे के सर में बाल कम है उसे अगर नारियल तेल यूज़ किया जाए तो उसके सर का बालों का ग्रोथ अच्छी तरह से होगा और उसके जो बाल है वो काफ़ी मुलायम भी होंगे। यानी सारी प्रॉब्लम का एकमात्र सॉल्यूशन है वह है नारियल का तेल। इसलिए गर्मी के मौसम में बच्चे को नारियल तेल से डेली मसाज ज़रूर करना चाहिए। इसके अलावा दूसरा तेल है जिसे हम गर्मी के मौसम में बच्चे की मालिश कर सकते हैं, वह है ऑलिव ऑयल यानी जैतून का तेल। इस तेल को हम सर्दी और गर्मी दोनों मौसम में यूज कर सकते हैं। इससे बच्चों की स्किन सॉफ्ट होती है और बच्चों के बोन भी स्ट्रांग होते हैं। बच्चों को के लिए अच्छी नींद भी बेहद ज़रूरी है। इससे उनका फिजिकली और मेंटली ग्रोथ अच्छे से होता है। इसके अलावा आप जब भी बच्चे को मालिश करते हैं तो मालिश करते समय बच्चे के तलवे पर भी अच्छे से मालिश करें, जिससे वह चैन की नींद सो सके। ऑलिव ऑयल में विटामिन ई पाया जाता है, जिसकी हेल्प से बच्चों के बालों का ग्रोथ अच्छी तरह से होता है, बाल घने और मुलायम रहते हैं। इस ऑयल से आप बेबी के बालों पर लगा कर आप सिर को अच्छे से मसाज कर सकते हैं। बस इसकी क्वांटिटी आपको बहुत ही कम लेनी है।
इसके अलावा आप गर्मी में बच्चे की मालिश के लिए आप बादाम रोगन तेल का भी इस्तेमाल कर सकती है। गर्मी में कुछ बच्चों की स्किन ड्राई हो जाती है और या कुछ बच्चे के रैशेज़ की भी प्रॉब्लम हो जाती है, तो उन बच्चों के लिए बादाम रोगन तेल सबसे अच्छा ऑप्शन माना गया है। बादाम रोगन तेल में विटामिन ई और फैटी एसिड पाए जाते हैं, जो शिशु की त्वचा को मॉइस्चराइजर का भी काम करता है। इस वजह से बच्चे की स्किन का रंग भी साफ होता है। यह बच्चे की त्वचा और बालों के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन है। बट रेगुलर बेसिस पे बादाम रोगन तेल से मालिश मत कीजिएगा। आप वीक में दो से तीन दिन ही इस तेल को यूज कीजिए बच्चों की मालिश करने के लिए। अधिकतर गर्मी के मौसम में बच्चे को ना किसी भी तेल से एलर्जी हो जाती है, उसके शरीर पर दाने दाने निकल जाते हैं। तो अगर आपके बच्चे को कोई भी तेल सूट नहीं कर रहा है तो प्लीज़ आप एक बार डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर कीजिए। आप अपने बच्चे की मालिश किस तरह से करते हैं हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा और हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.